दोस्तों, यदि आप Electrician या फिर electrical इंजीनियर हो तो आपके पास में ये जो तीनों tester है, ये तीनों tester आपके पास में होना चाहिए। जैसे कि आपको मालूम है, जो भी Electrician होता है उन सभी के पास में इस प्रकार का नियॉन test लैंप होती है, जिसको हम line tester भी कहते हैं। ये जो line tester है, इसका इस्तेमाल करके हम आसानी से फेज supply को डिटेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि ये वाला जो सॉकेट है, इस सॉकेट में यदि हमें पता करना है कि कौन से साइड में फेज supply है, तो इसको फाइंड आउट करने के लिए हम इस प्रकार का tester का इस्तेमाल करते हैं। हम क्या करते हैं, जो tester है इस tester को एक पिन के साथ कनेक्ट कर देंगे। कनेक्ट करने के बाद यदि हमारा tester ग्लो होता है तो हम ये समझते हैं कि फेज supply वहां पर है। अभी के टाइम पे यहाँ पे tester ग्लो नहीं हो रहा है, तो सेकेंड वाले पिन पे इसको कनेक्ट करता हूँ तो आप यहाँ पे देखोगे मेरा जो tester है वो ग्लो हो रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हैं tester ग्लो हो रही है। तो इस टाइप का जो tester होता है इसका इस्तेमाल करके हम फेज supply को डिटेक्ट कर पाते हैं। अब ये जो tester है, इसी tester का जो एडवांस मॉडल है वो होता है आपका डिजिटल वाली tester. ये वाला जो tester है इसका इस्तेमाल करके आप आसानी से वोल्टेज को चेक कर सकते हो। फेज supply तो आपको पता ही चलेगा, साथ ही साथ में आप यहाँ पे वोल्टेज भी देख पाओगे कि कितना वोल्टेज आपके पावर supply में है। जैसे कि यदि मैं इस वाले स्विच बोर्ड में इस वाले tester को कनेक्ट कर दूं, यहाँ पे फेज supply है तो इसके साथ मैं इसको कनेक्ट करता हूँ, तो आप यहाँ पे देखोगे मेरा जो tester है इसमें कुछ इंडिकेशन आ चुका है। आप यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है 12, 36, 55, 110 और 220 वोल्ट। मतलब कि इस सॉकेट का जो ये वाला पिन है, इस पिन में अभी के टाइम पे 220 वोल्ट या फिर इससे भी ज्यादा वोल्टेज आ रहा है। जितना भी वोल्टेज रहता है वो यहाँ पे शो कर दिया जाता है। जैसे कि यदि मैं इस वाले tester को न्यूट्रल पावर supply में कनेक्ट करूँ तो न्यूट्रल पावर supply में यदि कोई वोल्टेज है तो उसको भी बता देगा। यदि मैं इस वाले tester को न्यूट्रल पावर supply में कनेक्ट करूं तो मुझे यहाँ पे कोई भी इंडिकेशन नहीं मिलेगा। आप यहाँ पे देख भी सकते हैं tester मेरा ग्लो नहीं हो रहा है। लेकिन यदि आपके न्यूट्रल पावर supply में थोड़ा भी वोल्टेज है, जैसे कि 12 वोल्ट, 24 वोल्ट, इस प्रकार का वोल्टेज यदि है, तो इस कंडीशन में जो आपका line tester है डिजिटल वाली, ये tester आपको वोल्टेज बता देगा। जैसे कि यदि मैं digital tester को न्यूट्रल पावर supply के साथ कनेक्ट करूं तो आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे वोल्टेज शो किया जा रहा है 36 वोल्ट और 55 वोल्ट वाला भी ग्लो हो रहा है, लेकिन पूरा अच्छे तरीके से ग्लो नहीं हो रहा है। मतलब कि 55 वोल्ट से भी कम वोल्टेज यहाँ पर है, किसमें, मेरा जो न्यूट्रल पावर supply है उसमें। अब यदि मैं इस वाले tester को यहाँ पे लगाऊं तो मेरा tester कुछ भी नहीं बताएगा कि यहाँ पे वोल्टेज है। अब यदि आप electrical वर्क करोगे और electrical वर्क करने के टाइम पे न्यूट्रल पावर supply को टच कर दोगे तो इलेक्ट्रिक current आपको लग जाएगा। लेकिन यदि आप इस वाले tester का इस्तेमाल करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि जो न्यूट्रल पावर supply है उसमें भी कुछ वोल्टेज आ रहा है कि नहीं आ रहा है। वैसे न्यूट्रल पावर supply में वोल्टेज नहीं आना चाहिए, मैंने अभी के टाइम पे थोड़ा सा जुगाड़ करके रखा हूं जिससे कि इसमें वोल्टेज दिखाए, जिससे कि मैं आपको अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर सकूं, ठीक है। तो ये वाला जो digital tester है इसका इस्तेमाल करके आप आसानी से वोल्टेज को चेक कर सकते हो। यदि आप यहाँ पे इस वाले tester का इस्तेमाल नहीं करोगे तो इस कंडीशन में आपको अलग से multimeter का इस्तेमाल करना पड़ेगा और multimeter के ज़रिए ही आप वोल्टेज को चेक कर सकते हो। लेकिन digital tester का इस्तेमाल करके आप डायरेक्टली वोल्टेज को चेक कर पाओगे, ठीक है। तो ये जो दोनों tester इनके बारे में मैंने आपको बता दिया। अब इन दोनों tester के अलावा आपके पास में इस प्रकार का NCVD होना चाहिए। NCVD का फुल फॉर्म होता है non contact voltage detector. ये जो दोनों tester है इनका इस्तेमाल हम केवल उसी टाइम पे कर सकते हैं जहां पे वायर हमारा ओपन हो। जैसे कि ये वाला जो स्विच बोर्ड है, इस स्विच बोर्ड का जो टर्मिनल है वो ओपन है, तो इस कंडीशन में ही इसका इस्तेमाल मैं कर सकता हूँ। मतलब कि यदि मुझे यहाँ पे फेज supply को चेक करना है तो यहाँ पे ओपन होना चाहिए, जिसके साथ में इस वाले tester का जो बीट होता है उसको कनेक्ट करके वोल्टेज को चेक कर सकूँ। लेकिन ये वाला जो डिवाइस है इसका इस्तेमाल हम बिना ओपन कंडीशन में भी चेक कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको दिखाऊं तो इसका जो power supply मैं ऑन कर देता हूं, power supply ऑन हो गया। power supply को ऑन करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो दो वायर मैंने कनेक्ट करके रखा हूं। अब यदि मुझे पता करना है कि इन दोनों वायर में से कौन सा फेज supply है बिना वायर के इंसुलेशन को रिमूव किए, तो मैं सिंपली इस प्रकार के डिवाइस का इस्तेमाल कर सकता हूं। इसको यदि मैं यहाँ पे न्यूट्रल वाले वायर के साथ कनेक्ट करूं, ब्लैक वाले वायर को मैं न्यूट्रल power supply मान के चलता हूं, तो इसके साथ इसको कनेक्ट करता हूं। यहाँ पे मैंने रखा तो यहाँ पे कोई भी इंडिकेशन नहीं आ रहा है, मतलब कि इसमें power supply नहीं है। अब यदि मैं इसी डिटेक्टर को फेज supply वाले वायर के साथ कनेक्ट करूं तो आप यहाँ पे सुन सकते हो बीप का साउंड आ रहा है, साथ ही साथ में यहाँ पे एक लैंप भी ग्लो हो रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हैं लैंप ग्लो हो रहा है, साथ ही साथ में बीप का साउंड आ रहा है। तो यदि इस डिटेक्टर के द्वारा बीप का साउंड आता है, साथ ही साथ में यहाँ पे यदि वार्निंग वाली लाइट ग्लो होती है, तो आप ये समझ के चलिए कि जो आपका वायर है उस वायर में current फ्लो हो रहा है। मैं यहाँ पे इसके साथ भी कनेक्ट करके दिखा देता हूँ। इस वाले स्विच बोर्ड में power supply है, यहाँ पे न्यूट्रल supply होगा, अभी के टाइम पे बीप नहीं कर रहा है। यहाँ पे फेज supply होगा तो आप देख सकते हो यहाँ पे बीप करना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। तो बिना वायर के इंसुलेशन को रिमूव किए यदि आपको पता करना है कि वहां पे वोल्टेज है कि नहीं, तो इस प्रकार के डिटेक्टर का आप इस्तेमाल कर सकते हो। आप लोगों ने कभी-कभी देखे होंगे जो वायर होता है वो वायर बीच में ब्रेक हो जाती है। यदि आपका वायर बीच में ब्रेक हो गया तो आपको पता नहीं चलेगा कि कहाँ पे वायर ब्रेक हुआ है। तो इस कंडीशन में ये वाला जो डिटेक्टर है इसका इस्तेमाल करके आसानी से आप पता कर सकते हो कहाँ पे वायर ब्रेक हुआ है। आप यहाँ पे इसको लगाते चले जाइए, जहां पे बीप का साउंड बंद हो जाएगा आप वहां पे ये समझिए कि आपका जो वायर है वहां पे ब्रेक हो चुका है। इसके अलावा यदि आप electrical सर्किट में वर्क करते हैं और electrical सर्किट में यदि आपको फॉल्ट को फाइंड आउट करना है तो ये वाला जो डिवाइस है इसके जरिए बहुत ही आसान तरीके से आप फॉल्ट को फाइंड कर सकते हो। जैसे कि अभी के टाइम पे मैं यहाँ पे power supply को ऑन कर देता हूँ। power supply को ऑन करने के बाद यदि मैं इस वाले पुश बटन को प्रेस करूं तो कॉन्टेक्टर चालू होना चाहिए। चालू नहीं हो रहा है, कुछ प्रॉब्लम है। तो प्रॉब्लम को फाइंड आउट करने के लिए मैं क्या कर सकता हूं कि ये वाला जो डिवाइस है इसको मैं फेज supply के साथ यहाँ पे कनेक्ट कर दूंगा। बीप का साउंड आ रहा है, ओके है।
अब ये जो लिमिट स्विच है इससे पावर supply इस वाले वायर में जाएगा। अभी के टाइम पे पावर supply नहीं जा रहा है। हो सकता है कि पावर supply मेरा लिमिट स्विच के ऑपरेट होने के बाद जाए, तो मैं इसको ऑपरेट करवा देता हूँ। यहाँ पे मैंने इसको ऑपरेट करवा दिया। ऑपरेट करवाने के बाद यहाँ पे वोल्टेज चेक करता हूँ, वोल्टेज बता नहीं रहा है, मतलब कि यहाँ पे जो कनेक्शन है उसमें कुछ प्रॉब्लम हो सकता है या फिर वायर में प्रॉब्लम हो सकता है। ये वाला जो वायर है इसमें वोल्टेज आ रहा है, लेकिन इस वाले वायर में वोल्टेज नहीं आ रहा है। तो मैं यहाँ पे चेक कर लेता हूँ। देखिए यहाँ पे जो मेरा वायर है ये वायर अभी के टाइम पे ओपन हो गया, मतलब कि कनेक्शन जो था उस कनेक्शन से वायर मेरा रिमूव हो गया, जिसकी वजह से इसमें पावर supply नहीं जा रहा था। तो मैंने यहाँ पे पता कर लिया इसके जरिए कि कहाँ पे फॉल्ट आया हुआ है। इसमें फेज supply आ रहा है, इसमें पावर supply नहीं जाएगा क्योंकि वायर अभी के टाइम पे ओपन हो चुका है, ठीक है। तो ये वाला जो डिवाइस है इसका इस्तेमाल करके आप आसानी से बिना वायर के इंसुलेशन को रिमूव किए आप पता कर सकते हो उस वायर में फेज supply है कि नहीं है। दोस्तों आजकल मैं जब electrical वर्क करता हूं तो electrical वर्क करने के टाइम पे जो भी फॉल्ट आती है उस फॉल्ट के प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, मतलब कि फॉल्ट को फाइंड आउट करने के लिए मोस्टली कंडीशन में मैं इन दोनों tester का इस्तेमाल करता हूँ। एक तो डिजिटल वाली tester और दूसरा ये वाली। इस वाले tester का इस्तेमाल करके मैं आसानी से किसी भी टर्मिनल पे पता कर लेता हूँ कि वोल्टेज वहां पर है कि नहीं, और यदि वोल्टेज आ रहा है तो कितना वोल्टेज आ रहा है। वोल्टेज कम होने पे भी हमारा डिवाइस ऑन नहीं होता है। जैसे कि इस वाले कॉन्टेक्टर को यदि मुझे चालू करना है तो इसको मुझे 220 वोल्ट का पावर supply प्रोवाइड करना पड़ेगा। अब यदि मेरा जो पावर supply है इसका वोल्टेज कम है, जैसे कि 80 वोल्ट 90 वोल्ट पावर supply आ रहा है, तो इस कंडीशन में ये ऑन नहीं होगा। तो कितना वोल्टेज मेरे डिवाइस को जा रहा है उसको चेक करने के लिए इसका इस्तेमाल कर लेता हूँ। इसके अलावा पावर supply को चेक करने के लिए इसका इस्तेमाल कर लेता हूँ। केवल इन दो डिवाइस का मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ। Tester का इस्तेमाल मैं बहुत ही ज़्यादा कम कर रहा हूँ। यदि आप tester का इस्तेमाल करते हैं तो आप कोशिश करिए कि इसका इस्तेमाल कम कर दीजिए, इसके जगह पे डिजिटल वाली जो आती है उसका इस्तेमाल करिए या फिर इसका इस्तेमाल कर लीजिए, या फिर बेस्ट ऑप्शन ये रहेगा कि आप multimeter का इस्तेमाल करना स्टार्ट कर दीजिए। वैसे यदि आप सीखना चाहते हो multimeter का इस्तेमाल कैसे करते हैं तो इसका वीडियो मैंने ऑलरेडी बना दिया हूँ। उस वीडियो को देखने के लिए ये जो राइट वाली वीडियो इस पर क्लिक करके उसको देख लीजिए। और यदि आप इन तीनों tester को बाय करना चाहते हो तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया हूँ, वहां पर क्लिक करके आप डायरेक्टली इसको बाय कर सकते हो।